नमस्कार, इस वीडियो में हम Reckeweg R seven German homeopathic दवा के लाभ और उपयोग कैसे करना है इसकी चर्चा करेंगे। तो आइए समझते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरा हर वीडियो आप तक पहुंच सके। Reckeweg R seven को liver and gall bladder drops के नाम से भी जाना जाता है। यह दवा लीवर और लीवर के साथ जुड़े हुए गाल ब्लैडर पर बहुत अच्छा काम करती है। यह दवा 22 एम एल की बॉटल में सभी होम्योपैथिक स्टोर पर उपलब्ध मिल जाती है। इसकी लाभ की तरफ देखें तो यह दवा लीवर पे बहुत अच्छा काम करती है। अगर liver me sujan हो या उसका आकार बढ़ जाए, hepatitis हो जाए, jaundice हो जाए, लीवर में किसी तरह का गांठ बन जाए या फिर ज़्यादा alcohol ka sewan से लीवर में समस्या आ जाए तो भी इस दवा के उपयोग से बहुत अधिक लाभ प्राप्त होता है। इसके अलावा अगर पित्त की थैली में कोई समस्या हो, पित्त की थैली में स्टोन हो जाए तो भी इस दवा का उपयोग किया जा सकता है। इसमें मिली हुई दवा पित्त थैली के स्टोन को निकालने में भी बहुत ज़्यादा मदद करती है। सबसे पहले हम Reckeweg R seven के कंपोनेंट्स की तरफ देखते हैं। इसमें डली हुई है Carduus marianus D two, Chelidonium D two, Cholesterinum D six, Colocynthis D six, Lycopodium D four, Nux vomica D four और China D three. Reckeweg R seven में मिलाए गए हर दवा का अपना एक विशेष लक्षण और महत्व है जिसके बारे में जानना जरूरी है, तो हम एक एक करके सबके बारे में समझ लेते हैं। इसमें डली थी Carduus marianus. यह दवा लीवर पे बहुत अच्छा काम करती है। अगर बहुत फैटी फूड खाने से फैटी लिवर की समस्या हो जाए या किसी तरह की सूजन हो जाए लीवर में, तो यह दवा के प्रयोग से वह लीवर बिल्कुल अच्छा हो जाता है, सूजन और फैटी लिवर की समस्या ठीक हो जाती है। दूसरी दवा इसमें डली है Chelidonium. यह मेडिसिन पीलिया रोग में पित्त थैली के स्टोन में बहुत अच्छा काम करती है और लीवर की समस्या को ठीक करती है, लीवर के कार्य को करने की क्षमता को बढ़ाती है। तीसरी दवा इसमें डली है China. होम्योपैथी की शुरुआत ही इस मेडिसिन से हुई थी। यह मेडिसिन हमारे लीवर, गाल ब्लैडर और पेट में बहुत अच्छा काम करती है। अगर बहुत ज़्यादा लूज मोशन के कारण शरीर में कमजोरी आ जाए तो भी यह दवा से वो समस्या बिल्कुल ठीक हो जाती है और यह दवा रामबाण सिद्ध होती है ऐसे लक्षण में। अगली दवा डाली है Colocynthis. बहुत ज़्यादा पेट दर्द हो, ऐंठन हो रही हो तो इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। मैं नॉर्मली थर्टी पोटेंसी में ही इस दवा का इस्तेमाल करता हूँ और यह दवाई भी Reckeweg R seven में डली हुई है। अगली दवा है Lycopodium. किसी भी तरह की गैस्ट्रिक में इसका इस्तेमाल बहुत अच्छा रहता है। यह लीवर पे भी बहुत अच्छा कार्य करती है। अगली दवा डली है Nux vomica. लीवर और गाल ब्लैडर की समस्या के साथ अगर कब्ज की समस्या हो तो यह दवा बहुत अच्छा कार्य करती है। अगर रात में पेट संबंधी समस्याएं बढ़ जाती है तो ऐसे में यह दवा का प्रयोग अवश्य करना चाहिए।
और यह दवा गैस, कब्ज, अपच इत्यादि में सब में बहुत ज़्यादा लाभ पहुंचाता है। Cholesterinum, अगर गाल ब्लैडर में स्टोन हो और उसका आकार 20 एम एम से कम हो, अर्थात 9 एम एम, 8 एम एम हो, तो उस स्टोन को निकालने में Cholesterinum बहुत अच्छा काम करती है और गाल ब्लैडर को अच्छा करने में यह दवा बहुत सक्षम होती है। इथेनॉल, यह हमारे लीवर और गाल ब्लैडर की इम्प्योरिटी को दूर करती है, तो इथेनॉल दवा भी r7 में डली हुई है। अब Reckeweg R7 के लेने की विधि और किस मात्रा में r7 का उपयोग करना है, इसके बारे में एक बार देख लेते हैं। तो Reckeweg R7 की 10 से 15 बूंद को आधे कप पानी में डालकर भोजन से आधे घंटे पहले आपको पी जाना है। कम से कम दिन में 3 बार जरूर पिएं, सुबह, दोपहर, शाम। एक हफ्ते तक इस दवा का उपयोग करें और अगर एक हफ्ते में कोई सुधार ज़्यादा नहीं देखने को मिला तो आप इस दवा का प्रयोग 6 बार भी कर सकते हैं। 10 बूंद आधे कप पानी में डालकर आप दिन में 6 बार इसका इस्तेमाल करें। जैसे फ़ायदा हो फिर आप दिन में 3 बार इसका इस्तेमाल करना शुरू कर दें। जैसे जैसे फ़ायदा होते जाएगा आप दिन में एक बार भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। नियमित रूप से 1 से 2 महीने ज़रूर इस दवा का इस्तेमाल करें। गाल ब्लैडर की समस्या, लीवर की समस्या, अपच की समस्या, एसिडिटी की समस्या, लीवर बहुत मजबूत कर देता है यह दवा और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, तो निसंकोच आप इस दवा का सेवन कर सकते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके लीवर में, गाल ब्लैडर में कोई समस्या है तो आप किसी भी होम्योपैथिक शॉप पे जाएं और Reckeweg R7 वहाँ से खरीद लें। ये करीब 220 रुपये के तक आएगा, मिल जाएगा किसी भी होम्योपैथिक शॉप पे और इस दवा का सेवन आप निसंकोच कर दें। आशा है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर समझने में परेशानी आ रही हो या आप ट्रीटमेंट करवाना चाहते हैं या आप अपने एड्रेस पे दवा मंगवाना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप नंबर nine double zero six two four two six five eight पर भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। दवा आपको किसी भी होम्योपैथिक शॉप पर मिल जाएगा। दो दवा लेने के बीच हमेशा 15 मिनट का गैप दें। खाना खाने के आधे घंटे पहले या आधे घंटे बाद ही दवा लें। कच्चा प्याज और खट्टी चीज़ों का सेवन ना करें। W S I, Reckeweg, S B L, Edel किसी भी कंपनी की दवा आप ले सकते हैं, सभी अच्छी है। धन्यवाद।